मेरा सेवा जोहार आप सभी को। आज के इस दिन पे हम कुछ विशेष बातों के लिए उपस्थित हुए हैं और लोगों को बताना चाह रहे हैं कि इस दिन के लिए राष्ट्रीय स्तर पर, स्थानीय स्तर पर, राज्य स्तर पर और राष्ट्रीय स्तर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कौन-कौन से चीज़ें हो रही हैं और इस पे हम किस तरह से अपने आप को फिट कर सकते हैं या हमारा कंट्रीब्यूशन क्या हो सकता है। तो हम पहली बात जो मुद्दा आपके सामने आज रखेंगे वो है पहचान का। क्योंकि संयुक्त राष्ट्र संघ आपके पहचान को लेकर के बहुत ही चिंतित है और पहचान को लेकर चिंतित क्यों भी ना हो जब आप खुद ही अपनी पहचान को लेके श्योर नहीं हैं, कंफर्म नहीं हैं, पक्के नहीं हैं कि मैं कौन हूं। सबको पता है कि भारत सरकार ने भारतवर्ष में मौजूदा सरकार और जो पिछली सरकारें थीं, सभी ने यहाँ के जितने भी देशज, स्वदेशी, मूलवंशी, कोयतुर या इंडिजिनस लोग थे, उनको मान्यता नहीं दी है। इसका मतलब क्या हुआ? अगर आपको मान्यता ही नहीं दी गई है तो फिर आप स्वतंत्र हैं कुछ भी करने के लिए, कुछ भी लिखने के लिए, पढ़ने के लिए। तो मैं आपको पहले उन तीन चीजों की तरफ ले चलता हूं जिससे कि आपकी पहचान तय होती है। आपकी पहचान तय होने के लिए जरूरी है कि आप भूभाग से जुड़े हों, समय काल से जुड़े हों और अपनी परंपराओं, अपनी रीति रिवाजों, अपनी सांस्कृतिक गतिविधियों से, धार्मिक गतिविधियों से आप जुड़े हों। तो अगर आप, क्षमा करिएगा, अगर आप अब इन चीजों से नहीं जुड़े हैं तो आपकी पहचान पक्के तौर पर नहीं होने वाली है। यह पहचान तभी आपको मिलेगी जब आप भौगोलिक रूप से, सामयिक रूप से और सांस्कृतिक और अपने रूढ़िगत रूप से पूरी तरह से पक्के होंगे तो मिलेगी। इसलिए आप देखते होंगे आपको बहुत सारे नाम मिलते हैं लेकिन कुछ नाम India में नहीं मिलते हैं। जैसे अबोरिजिनल्स बोलते हैं, इंडिजिनस बोलते हैं, ट्राइब बोलते हैं। ये तीनों के बारे में आपको थोड़ा सा जानना होगा कि अबोरिजिनल्स क्या हैं, इंडिजिनस क्या है और ट्राइब क्या है, क्योंकि इस देश में ट्राइब तो बनाया गया, आपको लोगों ने सत्रह सौ, अठारह सौ इकहत्तर के बाद से आपको अबोरिजिनल्स, ट्राइब, एथिस्ट और बला बला पता नहीं क्या क्या चीज़ें आपके साथ की गई। लेकिन बड़ी स्मार्टली जब इनको लगा कि अब अंग्रेज जाने वाले हैं, फोर्टीज़ के करीब इस देश में आ-, आसानी से ट्राइब को Tribal किया गया और इक्यावन में पूरी तरह से ट्राइब को शेड्यूल्ड ट्राइब में कन्वर्ट कर दिया गया। तो ये पहचान का जो आपकी क्राइसिस है वो ऐसे नहीं हुई है जो आपको लग रहा है, इतने दिनों से लोग समझ नहीं रहे हैं, वो ऐसे नहीं हुआ है, कोई दिन एक दो दिन में नहीं हुआ है, ये कई दशकों में आपके नाम को बदला गया है। जब कई दशकों में आपके नाम को बदला जाता है तो क्या होता है, आप क्षमा करिएगा एक मिनट के लिए, तो जब ये पहचान आपकी खतरे में होती है तो आपका पूरा समाज खतरे में होता है। भारत से बेहतर कोई एग्जाम्पल नहीं है। दुनिया के और भी देश हैं जिन्होंने इंडिजिनस को मान्यता नहीं दी है। फ्रांस है, कनाडा है, ऑस्ट-, ऑस्ट्रेलिया है, अमेरिका है, लेकिन वहां पर भी आप देख रहे हैं वहां के लोगों में जो जोश, जो सम्मान, जो एकरूपता, जो क्षमता एक दूसरे से मिलने की है, वो क्या आप पाते हैं यहाँ पर? यहाँ बिल्कुल नहीं है। क्योंकि यहाँ आपका जो नैरेटिव है, आपके लिए जो रास्ता है, वो कोई दूसरा बनाता है और आप केवल उस पर चलते हैं। यकीन मानिए, आप केवल चलते हैं और आपको यह एहसास होता है, आपको यह लगता है कि मैं तो चल रहा हूं, आप चल नहीं रहे हैं, आपकी मजबूरी है। जैसे मैं एक जंगल से एक फावड़ा लेके जब निकलूं तो एक कुछ कांटे और पथरीले रास्तों से और जंगल के रास्तों से एक ट्रिक बनाते हुआ निकलूं तो आप मजबूरन उसी ट्रैक से होके जाओगे, ये पक्का है, क्योंकि आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, सारे जंगल है। तो सेम यही India में हुआ है, आपको किसी ने रास्ता बना के दे दिया और आप ठहरे आलसी, और आपको उस रास्ते से अलग रास्ता बनाना आया नहीं और ना बनाने की जरूरत किया। तो अब वो जो बना बनाया रास्ता चलने की आदत पड़ गई है, तो अब वो रास्ता लग रहा है तो मेरा अपना रास्ता है। तो हर देशों में लोगों ने ना मान, मानने के बावजूद, अमेरिका में वहां पर इंडिजिनस कहते हैं, वहां पर अपने को लोग इंडिजिनस कहते हैं, नेटिव, नेटिव, उस देश के नेटिव जिसे कि रेड इंडियंस हैं। आपने उनका सम्मान देखा है, उनके सम्मान पे दुनिया के बड़े बड़े ब्रांड, दुनिया के बड़े बड़े ब्रांड उनके नामों पे हैं। अपाची बाइक का नाम सुना होगा, ये वहां की ट्राइब है जिसके नाम पे करोड़ों रुपए की और लाखों रुपए की गाड़ियां बिकती हैं उन्हीं के ब्रांड पे। क्यों? उन्होंने ब्रांडिंग बनाई, अपनी, अपना सम्मान बनाया। और यहां पर क्या हुआ है आप खुद समझ सकते हैं, मैं कुछ नहीं कहने वाला हूं। अगले बात देखिए, नेटिव हो गए, इंडिजिनस हो गए, रेड इंडियन हो गए अमेरिका के। आप कनाडा में जाइए, कनाडा में क्या है, first in first citizen, first people, मतलब प्रथम नागरिक उस देश के। आज भी वो अपने को क्या बोलते हैं कि प्रथम नागरिक, मैं इस देश का पहला नागरिक हूं, इंडिजिनस हूं। और जितने भी अंग्रेज, जितने भी स्पेनिश, जितने भी ब्रिटिश, जितने भी पुर्तगीज, जितने भी इटालियन, अदर यूरोपियंस आए हैं, वो सभी सेकेंड सिटीजन हैं। Can you believe this? ये होता है पहचान। ऐसे ही ऑस्ट्रेलिया में सबसे बाद में अगर किसी को विस्थापित किया गया है तो ऑस्ट्रेलिया में जिसे बोलते हैं अबोरिजिनल्स। आपने देखा वहां नेटिव, अमेरिका में, कनाडा में आपने देखा कि वहां पर फर्स्ट सिटीजन, और आपने ऑस्ट्रेलिया में देखा कि अबोरिजिनल्स। तो अबोरिजिनल्स क्या हैं? अबोरिजिनल्स वो लोग होते हैं जो उसी की धरती में, उसी भूभाग में पैदा होते हैं और तब तक वहां पर शासन करते हैं जब तक कि कोई बाहर से आकर के उनको विस्थापित करके उनकी जगह ना ले ले। ये है अबोरिजिनल्स। ऑस्ट्रेलिया में वहां के लोग अबोरिजिनल्स कहलाते हैं और उस अबोरिजिनल्स के लोगों को हटाने के लिए क्या हुआ, अंग्रेजों की कॉलोनियां आई, अंग्रेजों के जत्थे के जत्थे पोतों में भर के गए और उन्होंने पूरी तरह से उस अबोरिजिनल पॉपुलेशन को डिस्प्लेस कर दिया और खुद वहां के नागरिक बन बैठे। तो क्या हुआ, तो वहां के जो मूल नागरिक थे वो अबोरिजिनल्स कहलाए। अब आइए बात करते हैं हम भारत में। अब इसी तीनों देशों की तुलना करते हुए आप अपने भारत में आइए। थोड़ा उससे पहले हम अफ्रीकन कंट्रीज की बात कर लेते हैं, घाना की, इथियोपिया की, नाइजीरिया की। इन सब कंट्रीज में क्या है, आज भी बहुत सारे लोग अपने मूल जिस रूप में उनके दादा परदादा, दादा के दादा, दादा के दादा लोग थे, आज भी उसी रूप में, उसी स्वरूप में रह रहे हैं। उनका इंडिजिनसनेस बना हुआ है। उनका जो कोयतूरपन है, जिसे बोलते हैं ना कि कोयतूर क्या है, Koya का नत्तूर, मतलब कि जिसे Koya भारत में उसको हम Koya बोलते हैं, अन्य देशों में सबके अपना अपना नाम है। तो भारत के संदर्भ में इंडिजिनस का मतलब होता है Koitur. Exactly Koitur is the perfect meaning of the इंडिजिनस, इंडिजेनस, जेनस आप समझते हैं, जेनस मतलब वंश होता है, इंडी मतलब स्थानीय। जो स्थानीय वंश हैं कौन है? Koya. धरती पे, भारत की धरती कोयामुरी द्वीप पे पहला मानव जो था वो Koya था, और उस Koya का जो वंशज है, उस Koya के वंशज को ही क्या बोलते हैं हम? कोयावंशी। हिंदी में कोयावंशी बोलते हैं और उसी को हम Gondi में क्या बोलते हैं? कोयानत्तूर, मतलब Koya का खून। तो अब सोचिए कि उस Koya का खून कौन है जो धरती पे, यहाँ इस धरती पे Koya खून कौन है? वो सभी Koytur हैं जो आज अपनी उस कैरेक्टरिस्टिक को, उस गुण, गुण को बचाए हुए हैं जो उनके पुरखों में था। तो ये हुआ भारत के संदर्भ में। अब जब सब हर जगह इंडिजिनस थे, जब धरती शुरुआत होती है, चाहे वो जापान हो, चीन हो, ब्रिटेन हो, ऑस्ट्रेलिया हो, दुनिया के सातों महा जो द्वीपों पर एक ही साथ मानव का जीवन उत्पन्न होता है। लेकिन समय, ताप, ठंड, गर्मी, खान पान, भौगोलिक स्थितियां लोगों के रंग, रूप और साइज को बदल दिया। ऐसा नहीं है कि हम यहाँ पर जो Koytur भारत के पैदा हुए तो ये पहले पैदा हुए या ऑस्ट्रेलिया में बाद पैदा हुए, नहीं। ये जो जीवन का मानव जीवन चाहे किसी भी ग्रह पे एक साथ उत्पन्न हुआ, तो मतलब सभी लोग प्रिमिटिव से ही ऊपर आए। सब लोग प्रिमिटिव थे। प्रिमिटिव मतलब आदिवासी, आदि, प्री प्लस प्रिमिटिव मतलब कि आदिवासी, आदि मतलब होता है since beginning, since ancient time, and dweller वासी मीन्स ड्वेलर, रहने वाला, जो प्राचीन काल से रहा। यहाँ पर भौगोलिक स्थिति की बात नहीं होती है, इसीलिए आदिवासी सब बहुत कमजोर माना जाता है, क्योंकि उसमें भौगोलिकता नहीं है, उसमें केवल समय का तारतम्य है कि आदिकाल से रहने वाला आदिवासी, आदिवासी आदिकाल से रहने वाला। इसीलिए उन हमारे देश में शंकराचार्य लिखता है आदि शंकराचार्य, आदि सनातन धर्म, आदि महामंडलेश्वर। तो आदि मतलब कि हमारे बहुत सारे लोग जो हैं आदि से शुरू होते हैं, तो इसका मतलब कोई भी आदिवासी हो सकता है, लेकिन Koytur कोई नहीं हो सकता है। इंडिजिनस सब कोई नहीं हो सकता है, अबोरिजिनल सब कोई नहीं हो सकता है। तो अबोरिजिनल और इंडिजिनस के इक्विवेलेंट जो India में शब्द है वह है Koytur. इवन जनजाति भी नहीं, जनजाति भी कोई हो, कई कई लोग हो सकते हैं, जनजाति या ट्राइब कोई भी हो सकता है, लेकिन Koytur होना बहुत मुश्किल है। Koytur इसलिए पूरी दुनिया में तीन शब्द हैं, अबोरिजिनल्स, इंडिजिनस और हिंदी में Koytur, Gondi में Koytur. ये तीनों की बराबरी एक साथ की है। अब आइए बताता हूं आपको जाति की और जनजाति की।
अलबत्ता कोयतूरों में जाति का कोई संबंध ही नहीं है। अब इनको भारत में कहा गया जनजाति और वो भी कहा गया शेड्यूल्ड में। पहले इनको अंग्रेजों ने ट्राइब किया, फिर Tribal किया। ट्राइब कहते ही क्या हुआ, आपकी जो इंडिजिनस प्रॉपर्टी थी, आपकी जो अबोरिजिनल प्रॉपर्टी थी, इसी देश की मिट्टी में उपजने की और मरने की जो कला थी वो खत्म कर दिया धीरे से और बना दिया आपको ट्राइब। ट्राइब का मतलब क्या होता है? Traditional, who follow a particular tradition since some long time and have a social gathering and have a leader who leads them. मतलब कि एक ऐसा सामाजिक समूह जो कुछ लोगों के अपनी पारंपरिक रूढ़िगति चीजों को लेके चलता है और जिसका एक अपना समाज होता है, जिसके अपना समूह होता है, जिसका एक नेता होता है। बिल्कुल सही कर रहे हैं, यही तो जनजाति है। लेकिन ये तो कोई भी हो सकता है, कोई भी आदमी इस तरह का ट्रेडिशनल कर ले। मेरे बाबा ये काम करते थे, मछली मारते थे, मैं भी धनुष बाण लेके मछली मार रहा हूं और अभी ट्रेडिशन हो गया, मैं जनजाति हूं। जनजाति हो सकते हो और लेकिन इंडिजिनस नहीं हो सकते हो, अबोरिजिनल नहीं हो सकते हो, जनजाति हो सकते हो। जनजाति होने के लिए केवल आपको ट्राइब होना जरूरी है, इसीलिए कोयतूर जो है ट्राइब से भी बड़ा शब्द है। अब आइए आदिवासी। आदिवासी क्या है? इन्हीं ट्राइब का, जो ये ट्राइब जिनकी ये है, जिनका की कोई ट्रेडिशनल परंपराएं हैं, उनको लेने के लिए संविधान से बनने से थोड़ा पहले कुछ लोगों ने कहा कि अगर ये फिर से उभरे तो ये अपने आप को क्या बोलेंगे कि हम कोयतूर हैं। और जब कोयतूर बोलेंगे तो पूरा देश के सभी एक हो जाएंगे और एक बड़ी शक्ति बन जाएगी और इनको हटाना बहुत मुश्किल होगा। तब उन्होंने लाया वर्ड आदिवासी। अब आदिवासी क्या है, अब ये डिफाइन करते हैं कि आदिवासी का मतलब होता है कि आदिकाल से रहने वाले वो सभी जनजातियों का समूह। तो सभी जनजातियों का कोल, भील, मीना, भिलाला, सहारिया, कोरकू, मुंडा, संथाल, न्यासी, खड़िया, आज जो हमारे जितने भी जनजाति समूह हैं, एक्चुअली इनके पूर्वज सभी कोयतूर रहे हैं, सब कोयतूर हैं। अब ये चूंकि अपने कोयतूर के जो उनके कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, जो उनके गुण होते हैं, वो छोड़ चुके हैं और अब Tribal वो कुछ पारंपरिक गुण ले, इसलिए ट्राइब बने हुए हैं। और अब तो वो भी छोड़ चुके हैं, तो धर्म बदल दिए हैं, इसलिए अब ये आदिवासी बन गए हैं। जब धर्म तक भी बदल दिए तब क्या बन गए ये आदिवासी। इसलिए बहुत क्लियर कट आप देख सकते हैं पूरे देश में दो चीजें बहुत क्लियर हैं इस देश में, या तो कोयतूर हैं या तो बैतूड़ हैं। और जब बैतूड़ हैं तो या तो वो धार्मिक रूप से हिंदू हैं या धार्मिक रूप से क्रिश्चियन हैं। तो ये बहुत स्पष्ट है। लेकिन ये जानबूझ के उनको पता है कि अगर हम आदिवासी शब्द को छोड़ देंगे तो इनके लाभ जो मलाई खा रहे हैं शेड्यूल्ड ट्राइब के नाम पे, जो इंडिजिनस के बदले यहाँ पर कंपनसेट करने के लिए संविधान में ट्राइब शब्द दिया गया है, उसकी जो मलाई खा रहे हैं कुछ लोग, वो आराम से इनसे हाथ से निकल जाएगी। ये है पूरा इनका इतिहास जिसको ये जानना चाहते हैं और हमेशा ये विरोध करेंगे। और दूसरा, क्योंकि इन्होंने जब आप खुद घर नहीं बनाए होते हो, जब आप सुरंग नहीं बनाए होते, जब दूसरा बनाता है तो वो जिधर चाहेगा उधर से ले जाएगा। क्योंकि सुरंग, आदिवासी की सुरंग आपने नहीं बनाई है, किसी दूसरे ने आपके लिए फिट की है, तो जिधर जिधर से वो डोरी घुमाता है आप उधर उधर से जाते हैं। कल आदिवासी डे पे आपने अपना पोस्टर बैनर नहीं बनाया, लेकिन कहीं और से लाखों करोड़ों की संख्या में डिजिटल पोस्टर बंदर बन के आए आदिवासी, जिसपे आपके भाई लोग अपना नाम लिख लिख के प्रचार किए। वो कौन हैं? मैं पूछना चाहता हूं, वो लोग कौन हैं जो आदिवासी के नाम पे इतना पैसा डाल डाल करके इतने अधिक आदिवासी का प्रचार कर रहे हैं? क्यों? उनको क्या इंटरेस्ट है? क्यों इसमें दूसरे जातियों के लोग इतने अधिक इंटरेस्ट ले रहे हैं? पूरे पब्लिकेशंस आप देख लीजिए, जितने जितने छापा खाने हैं, जितने प्रिंटिंग प्रेस हैं, जितने जर्नल्स हैं, जितने एकेडमिक बुक्स हैं, जितने भी लिखा पढ़ी करने वाले चीज हैं, आपके लोग नहीं हैं। आप लोग पढ़ते नहीं हैं, उनके लिखने और पढ़ने वाले, नैरेटिव सेट करने वाले कोई और हैं, और हम केवल उसको फॉलो करते हैं, पढ़ते तो दूर की बात है। जो व्यक्ति, जो समाज केवल सात शब्दों को न पढ़ पाता हो और क्लियर कट लिखने के बाद भी उससे लिखा जाए कि international day of the world's indigenous people, सात वर्ड होते हैं, विश्व के विश्व के कोयतूरों का या विश्व के कोयतूर लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, सात शब्द हिंदी में भी है, सात शब्द अंग्रेजी में भी है, जिसको लोग गौरव दिवस, सम्मान दिवस, रोजगार दिवस, पता नहीं क्या क्या दिवस मना रहे हैं। क्यों? क्योंकि उसकी वैल्यू पता नहीं है। एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर की वर्डिंग को, एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो नाम नामनक्लेचर है, जो नामकरण है, उसको कैसे आप बदल सकते हैं? किसने आपको अथॉरिटी दी है? लेकिन इस देश में जिसको अथॉरिटी नहीं जाती है उसी को अथॉरिटी जाती है। जैसे आपको रोड के किनारे कुछ खड़ा करने की जरूरत नहीं है, लेकिन क्या खड़ा होता है आप जानते हैं। किसी पार्क में कुछ खड़ा करने की अथॉरिटी नहीं है, लेकिन वहां क्या खड़ा होता है आप जानते हैं। तो कुछ चीजें वो जानबूझ के ऐसी की जाती हैं जिसकी अथॉरिटी नहीं है, हम वही करेंगे। आपको इंडिजिनस वर्ड इस देश में नहीं लाने दिया जाएगा, आपको इंडिजिनस शब्दों से यहाँ पर नहीं किया जाएगा, क्योंकि बार बार जो आपके ही भाई बंधु हैं वो नशे में हैं, भांग में हैं, उनको लगता है हमने पूरी तरह से आदिवासी हो गया हूं, तो उनको आदिवासियत का भूत इस तरह चढ़ा हुआ है कि उनको अपने सामने का जो पर्दा है वो दिखाई ही नहीं पड़ रहा है कि मेरे साथ कुछ गड़बड़ हो रहा है। जैसे मैं एक उदाहरण देता हूं, कई लोग कहते हैं सर अब मैंने संगठन खोल लिया इस आदिवासी के नाम पे, मेरे लोगों का नाम इस तरह पड़ गया, मैंने अपने संस्था का नाम इस तरह रजिस्टर्ड करा लिया, और या मैं अपने नाम के आगे ऐसे लिखने लगा हूं, तो बड़ा मुश्किल होता है सर वो, वो हटाना। अरे यार, अगर मेरा नाम कुछ गड़बड़ हो गया तो मैं बदल नहीं सकता क्या? मैं बदल, मैंने बदला है अपना नाम, मेरी संस्था का नाम अभी हम लोग बदल रहे हैं।
अगर आपके पैर में गोबर लगा है, जब तक आप उसको समझ रहे थे कि ये अच्छी चीज है, आप उसको ले जा रहे हैं, उस, उसके साथ आप टहल रहे हैं, तारीफ कर रहे हैं उसकी। लेकिन अगर आपको कामोबेश पता लग जाए कि यह गोबर नहीं या यह कुछ अच्छी चीज नहीं है, ये मैला है, गोबर है, क्या करोगे आप? उसको धोगे ना, उसको साफ करोगे ना। ये तो नहीं कहोगे नहीं नहीं भाई बहुत दिन से चला आ रहा है, अब क्या करें, उसको धोगे आप। सेम ऐसे ये भी है। यह नकारात्मक वाक्य, यह नकारात्मक शब्द, यह नकारात्मक चिन्ह आदिवासी का आपके ऊपर थोपा गया है और कुछ लोगों ने जानबूझ के, क्योंकि आप अपाहिज की तरह बैठे हैं, आप अपना रास्ता नहीं बनाते हैं, आप अपनी प्लेट खुद नहीं लाते हैं खाने के लिए, आप अपना खाना खुद नहीं बनाते हैं, दूसरा ला के देता है तो आप खाते हैं। इसीलिए ऐसा हो रहा है। जिस दिन आप खुद खाना बनाने लगेंगे, जिस दिन अपनी प्लेट साफ करने लगेंगे, जिस दिन आप चूल्हा अपना ढूंढ लेंगे, उस दिन दूसरे के खाने पे आप भरोसा नहीं करेंगे। ये समस्या ये हो रही है कि हम सभी लोग किसी दूसरे के दिए गए खाने पे इतना पलने के आदी हो गए हैं कि हम अपनी करवट, इवन आज कल मैंने टेस्ट करने के लिए अपने फेसबुक के पोस्ट पर डाला, उस पे भी, उस पे क्लियर कट मैंने लिखा है कि कोयतूरों के बारे में कुछ लिखना है बस। उस पे बार बार कहने के बाद भी उस पे जय आदिवासी, जय आदिवासी, क्योंकि वो दिमाग से जाता ही नहीं। जैसे किसी के अंदर वायरस ट्रांसप्लांट कर दो, किसी के कंप्यूटर में कोई ऐसा वायरस जो कि वो उसको बस खत्म करने के लिए वहां डाला गया हो, और आप चाहते रहो एंटीवायरस डालना, तो उल्टा इतना स्ट्रांग होता है एंटीवायरस कि आपको भी, आपके एंटीवायरस को भी तोड़ देता है वो। तो इस समय जो स्थिति है कि लोग क्या कहने लगे हैं कि आपको भी लोग आरोप लगा देंगे और आपको भी बदनाम कर देंगे कि आप जो है आदिवासियों के विरोधी हो, और आपको गालियां देने लगेंगे। हमें का कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि मैं इनके लिए नहीं कर रहा हूं। मैं इस कोयतूर के मुहिम को, इस कोयतूर के मूवमेंट को इनके लिए नहीं कर रहा हूं, इनके बच्चों के बच्चों के लिए कर रहा हूं। मुझे पता है कि अभी मेरे फर्क पर नहीं पड़ेगा, और न तो मैं एक दो दस साल बीस साल पंद्रह साल में फर्क पड़ने वाला है। ये अगले डेढ़ सौ सालों में, दो सौ सालों में जितने, जितने साल लगे हैं आदिवासी का कंबल ओढ़ने में, उतना ही साल लगेगा आदिवासी कंबल उतारने में। अगर आप रियल हैं, ये देश के लोगों को समझ आने लगा है, चाहे वो न्यासी हो, चाहे गारो हो, खासी हो, हो हो, मुंडा हो, संथाल हो, भील हो, Gond हो, कोरकू हो, मीना हो, सहरिया हो, भील हो, भिलाला हो, मीना हो, इसमें से कोई हो, सब एक सूत्र में बंधे हैं। सबकी जो डोर है, अंदर की डोर है, भावनाओं की डोर है, समाज में काम करने की डोर है, नेंग सेंग की डोर है, शादी ब्याह की डोर है, सबकी एकदम बराबर एक समान है। मृत्यु के संस्कार, शादी के संस्कार या जन्म के संस्कार, खेती बाड़ी में जो काम हो रहे हैं उनके सब संस्कार सब एक तरह के हैं। तो भाई कैसे हम अलग हो गए?
अब इनको ये संबंध है, इनको जोड़ा जाए। कहते हैं कि दूसरा लॉजिक ये देते हैं कि हम आदिकाल से आते हैं। भाई आदिकाल से आप ही नहीं हो, आदिकाल से उनके सब ग्रंथों में भी वो आदिकाल ही लिख दिया गया। जितने भी नया मंदिर बनते हैं उसका सब नाम प्राचीन मंदिर है। आदि आदि शंकराचार्य, आदि भवानी, सब आदि आदि से हो जाती हैं। तो आप कहाँ गए आदि? तो अगर आदि भवानी वहां से आ रही हैं तो आदि भवानी के साथ आप भी तो आदिवासी चल रहे हो ना। अब देखिए दूसरा, अब आपको जब ये नहीं समझ में आ रहा है कि हम जो ढो रहे हैं उसके, चूंकि इसका कारण है आदत पड़ना। अब चूंकि ये कहने में International Day of the World's Indigenous People, विश्व के कोयतूरों का अंतरराष्ट्रीय दिवस कहने में थोड़ा सा जबान लड़खड़ाती है, अप डाउन होती है, तो आदमी को लगता है यार क्या आप फंस गए। सीधे हाँ भाई आदिवासी दिवस की मुबारकबाद, वनवासी दिवस मुबारक हो भाई, मूल निवासी दिवस की बधाइयाँ। क्यों? बड़ा आसान सा है, क्योंकि आपकी जीवन में इसका मतलब थोड़ा मेरे बाप का नाम प्रफुल्ल भंजन राय हो, प्रफुल्ल भंजन सिंह हो, तो हम शॉर्टकट मारने में है प्रफुल्लवा प्रफुल्लवा करके नाचेंगे। ऐसा होता है क्या? ऐसा करते हो क्या आप? आप सोचिए अगर आपका नाम थोड़ा सा टिपिकल हो, है? तो क्या उसका नाम सच में सटुआ सटुआ कहने लगे आपको? आपका नाम है सत्य, है? सत्य प्रकांड नारायण गोयंका, आप इतना बड़ा नाम है, और कोई सतुआ सतुआ आपको कहने लगे तो कैसा लगेगा? तो वही है, केवल ये व्यवहारिकता की प्रॉब्लम है, बात नहीं है। बात इसमें सम्मान भी नहीं है। उनको भी पता है कि मैं, मुझे गालियां मिल रही हैं, उनको भी पता है लोग, लेकिन चूंकि इतने दिनों का ये आदत है, जब कोई आदत होती है उसको बहुत टाइम लगता है। कोई बीड़ी पीता, कोई सिगरेट पीता, कोई नशा करता है, कोई जिस तरह के व्यसन करता है, यह भी एक तरह का नशा हो गया है। नशा क्यों? क्योंकि उसके पीछे एक लगातार भरा जा, जा रहा है। आपको बताया जाता है, आपको सरकारों द्वारा, सरकार आप देखिए पांच छह सरकारों का आप जाके आज जाके इंटरनेट पर गूगल करिएगा, सात सरकारें इस समय कोई आदिवासी लिखता है। अगर आप सच्चे बाप के होते तो आपका एक नाम होता। तो राजस्थान सरकार आपको कुछ लिखती है, मध्य प्रदेश सरकार आपको आदिम लिखती है, मध्य प्रदेश महाराष्ट्र सरकार आपको आदिवासी लिखती है। ऐसे ही सभी सभी सरकारें जितनी भी आसपास हैं सरकारें, सब एक समान नहीं है। अगर एक देश में एक ही जन समुदाय के लिए एक नाम नहीं है तो इसका मतलब कुछ दाल में काला है। अगर आपको नहीं समझ में आता है तो ये आपकी प्रॉब्लम है, सरकार की प्रॉब्लम नहीं है। सरकार आपके सामने ही, एक ही सरकार का ऑफिस है Bhopal में, अरावली में चार चार बोर्ड टंगे हुए हैं, आदिम समाज मंत्रालय, अनुसूचित जनजाति मंत्रालय, इसके बाद फिर आदिवासी विभाग, ऐसे ही बहुत सारे और नाम दे करके वो वनवासी कल्याण सुविधा केंद्र, बहुत सारी चीजें बनी हुई हैं। तो क्या हो रहा है, आप अपने ही नाम को कई तरह से बांट दे रहे हैं। अब एक एक गिलास है, अगर इस गिलास को आप देखते हैं आपको लगता है ये एक पानी का शीशे का गिलास है। अगर मैं इसको कहूँ डास, कोई कहे पास, कोई कहे मांस, कोई कहे चास, तो इसके नाम क्या हो जाएंगे? कंफ्यूज। तो जो इसकी एक्चुअल नाम है गिलास वो भी नहीं रह जाएगा, और जो अन्य नाम, तो वही हाल हुआ आपकी। इसे बोलते हैं संकट। किसका संकट? सम्मान के साथ नाम पहचान का संकट, जिसको पहचाना है संयुक्त राष्ट्र संघ ने। संयुक्त राष्ट्र संघ ने कहा है कि ये जो संकट है ये इनके साथ, इनकी सम्मान के साथ, इनके नाम का, इनके पहचान का संकट है। और इस संकट को दूर करने के लिए एक सौ तिरानवे देशों से आह्वान किया है संयुक्त राष्ट्र ने कि आप अपने अपने क्षेत्रों में, अपने अपने लोगों के बीच में उनकी पहचान को सुनिश्चित करिए। पहचान सुनिश्चित कैसी होगी? लेकिन भारत जैसे देश जहां पर कि हमने माना ही नहीं ना, जब हम मानते ही नहीं तो हमको करने की कोई जरूरत ही नहीं है। जैसे ही हम मान लेंगे वैसे ही हमें यूएन का प्रेशर, यूएन का काम करना पड़ेगा। और जैसे ही हमने यूएन की बात नहीं मानी तो यूएन का रूल भी नहीं हमारे ऊपर चलेगा, तो हम जो चाहें वो करें। इसीलिए देखिए आपका विस्थापन आसानी से हो जाता है। अगर आपके अंदर इंडिजिनस रूल यहाँ लगता तो विस्थापन नहीं हो सकता था। आपका विस्थापन आसानी होता है, आप माइग्रेट करवा दिए जाते हैं, आपके यहाँ शेर पाल दिए जाते हैं। आपके चार हजार लोगों को हटाने के लिए एक मरियल सा शेर ला के बांध दिया जाएगा और बोला जाएगा कि यहाँ पर अभ्यारण्य बनेगा, जंगल में शेर रहेंगे। अरे मूर्खों, सात हजार आठ हजार की पॉपुलेशन के इंसान के जो सम्मानित इंसान हैं, कोयतुर हैं, उनको हटाकर एक मरियल से शेर ला करके क्या कौन सा तोप मार ले रहे हैं। मतलब इनके निगाह में एक मरियल सा शेर बहुत ज़्यादा है और हमारे हजारों लोग, हमारे जो जनजाति और ट्राइब और जो भारतीय संविधान द्वारा प्रमाणित लोग जो हैं, जिनको हम कोयतुर कहते हैं, उनके लिए तो आपको जगह नहीं है। तो जब तक अपनी पहचान नहीं करेंगे, आप हैं कौन, जाइए कि आप हैं कौन, आप कंफ्यूज हैं, कंफ्यूज हैं। आपके पोस्ट में हूँ एटी परसेंट में पोस्ट मेरे पाँच हजार लगभग कंफ्यूज हैं, दोनों लिखते हैं, आगे लिखेंगे, नीचे आदिवासी लिखेंगे, मतलब दोनों नाला मिलेगा मिलेगा पढ़ोगे कंडीशन में एक तरफ अच्छा उसी के साथ आपको लगता है कि आदिवासी नहीं हो, आदिवासी पर नहीं है, आप नंगे कुचैले और लोग नहीं हो, आप आप हीन दीन मरियल लोग नहीं हो, आपकी अपनी संस्कृति है, आप राजा महाराजा रहे हो, आपके पास कला है, आपके पास इतिहास है, आपके पास पूरा निर्माण निर्माण की व्यवस्थाएं हैं, आप डिजाइन तय करते हो, आप फिल्म और मीडिया में भाग ले रहे हो, आप अच्छे अच्छे पढ़े कलाकार हो, आपके पास बैगा गुनिया अच्छे अच्छे विद्वानों की जरूरत है, आपके यहाँ अच्छे अच्छे परसा पेन हुए हैं, अच्छे अच्छे लिंगोज हुए हैं, अच्छे अच्छे मुठवा हुए हैं। अगर आपको सम्मान होगा तो यकीन मानिए आप कभी भी अपने को आदिवासी नहीं करेंगे। आदिवासी वो कहता है जो भिखारी होता है। भिखारी उसके पास कुछ नहीं है, ना उसका अपना राजपाट है, ना उसके पास अपने वस्त्र हैं, ना उसके पास अपनी संस्कृति है, ना उसके पास अपना संगीत है, ना उसका अपने पास कपड़ा तक नहीं उसका अपना है। कपड़ा बोलता हूं, कपड़ा भी नहीं उसका अपने अपने पास है। तो उसका अपना कुछ भी नहीं है और जो कुछ भी है वो मांगा है, धर्म मांग के लाया है, घंटी बजाने जाता है, कांवड़ लेके जाता है, नहीं है करेगा, क्योंकि जो कोयतूर होगा उसका सब कुछ अपना है। सबसे बड़ा फायदा, कोयतूर होने के लिए झूठ बोलने की जरूरत नहीं है, सबसे बड़ी बात। आदिवासी होने के लिए आपको रोज रोज झूठ बोलना पड़ेगा। दस लोगों के बीच जाओगे झूठ बोलोगे, पब्लिक में जाओगे, अपर कास्ट लोगों के बीच जाओगे झूठ बोलोगे, लेकिन कोयतूर होने के लिए आप सीना तान कहोगे अरे भाई मैं यहाँ का राजा हूँ, ये मेरी है, हमारा घर है, मेरा देश है, ये भारत। इसलिए मैं कहता हूँ कि ये कोयतूर भारत है, कोयतूर भारत ये हमारा भारत है, ये हमारा भारत है। हम चिल्लाते नहीं। क्या अपने बाप को कहते मेरा बाप है मेरा बाप, दिन में तीन तीन बार बोलते हो? नहीं बोलते ना। क्या अपने घर को आपने कभी याद करिए, कभी आप जिंदगी में आपने कहा होगा कि मेरा घर है मेरा घर, चिल्लाए हो पागल होके? नहीं ना। तो ये कौन चिल्लाता है वो कि मेरा देश है? तो वैसे ही ये मेरा देश है, ये अपना पूरा देश है। इसके सम्मान के लिए कोयतूरों का सम्मान जरूरी है। अगर कोयतूरों का सम्मान नहीं होगा तो इस देश का सम्मान नहीं होगा। ये यकीन रखिए, आप इस देश के एक बड़े दसवां हिस्सा हैं आज बच्चे होने के बाद भी, अदरवाइज आप इसके थ्री फोर्थ हिस्से से ज़्यादा हैं। तो जब आपका सम्मान नहीं हो रहा है तो कैसे इस देश का सम्मान होगा? और जो लोग कहते हैं कि देश हमारा है, देश हमारा है, वो हमेशा चोर होते हैं। चोर आदमी हमेशा कहता है कि हमारा, क्योंकि उसे डर रहता है कि अगर मैं बार बार ना रिपीट करता रहा तो हमारा है, ये देश हमारा है, ये देश हमारा है, तो लोगों को शक होने लगेगा। हमने आज तक अपने घर को कभी नहीं कहा कि मेरा घर मेरा घर है, क्योंकि मुझे पता ही मेरा घर है। मैंने अपने बाप कभी नहीं कहा सबके सामने अरे मेरा बाप मेरा बाप, नहीं, वो मेरा बाप ही है यार, मैं सबका नहीं होगी। लेकिन एक दूसरा आदमी जो मेरे घर पे कब्जा करके आएगा, बड़ा बड़ा बोर्ड टांगेगा, उसका नाम बदलेगा, उसको कहेगा कि ये इनका मकान, इनका मकान नहीं है, ये तो हमारा मकान है, हमारा मकान, झंडा भी टांगेगा, बैनर भी टांगेगा, सबको पर्चा भी बांटेगा कि मेरा मकान है। तो अगर आप अपना मकान बनाना चाहते हो और अपने सम्मान में, ये भारत आपका है, ये कोयतूर भारत आपका है, ये कोयतूरियन धरती आपकी है, कोई मुरी द्वीप की माटी के कण कण आपके हैं, इसकी संस्कृति, इसकी सभ्यता, इसका एक एक चीज़ आपका है। और आप यहाँ के, ऐसे ही नहीं कह रहा हूँ, आपके महलों के खंडहर आप भी जाके देख लो। अगर आपको शक लगता मेरी बातों पे, आपको लगता कि मैं लफाजी कर रहा हूँ, तो मुझे जूते मारिए और जाइए आप जाइए, निकलिए घर से, तो उस घर से निकलिए, देखिए आपको पल पल पे, यहीं से शुरू करिए, जहां भी खड़े हों आप इस समय, वहीं के आसपास 15 किलोमीटर देखिए, आपकी बावड़ियां, आपकी कुएं, आपके मंदिर, आपके महल, आपकी बावड़ी, आपकी गढ़ी, आपके गढ़ा आपके आसपास भरे मिले हैं। किसी आदिवासी कोई दिखा दे उसका एक महल तो मैं आज मैं नाम मान जाऊं, मैं कल अपना नाम बदल देता हूं, मैं अपने को आदिवासी कहना शुरू करता हूं। वो दिखा दे कि वो कभी राजा महाराजा रहा है, कभी आर्किटेक्ट रहा है, कभी उसने निर्माण कार्य किए हैं, नहीं किया है, कभी उसने गीत डिजाइन किया है, कभी उसने म्यूजिक कंपोज किया है, कभी किया है? कभी नहीं कर सकता वो, क्योंकि उसकी क्षमता ही नहीं है। एक गुलाम की क्षमता कभी भी एक राजा की तरह नहीं हो सकती है। Koytur एक राजा है और आदिवासी एक गुलाम है। मैं धक्कार के बहुत बोल रहा हूं, जिसको भी जो करना हो करे। और इसको मैं प्रमाण के साथ कहता हूं, मैं लफाजी नहीं करता हूं। और ये प्रमाण के साथ बोल रहा हूं, जिसको भी गुलामी करनी हो शौक से करिए। और हमें गुलामी करने वालों के दुनिया में हजारों लाखों गुलाम हैं। अफ्रीका से गुलाम ढोए गए, अमेरिका में ढोए गए, आज भी India में गुलाम ढोए जा रहे हैं। तो मुझे डर नहीं है कि आप गुलाम हो तो क्या हो, अब गुलाम है गुलाम रहिए, लेकिन जो अपने को स्वतंत्र रह रहे हैं उनको स्वतंत्र रहने दीजिए। आप उनके ज़िंदगी में आप गुलाम रहिए, लेकिन गुलामी का बीज हमारे पनपने वाले पौधों में मत डालिए, क्योंकि हम धीरे धीरे आपके गुलाम बच्चों को भी, आपके भी आने वाली पीढ़ियों को भी हम Koytur बना के रहेंगे और उनको इस देश की धरती का मालिक बनाकर रहेंगे और इस देश के लोगों में वो जोश और जज्बा जगा जगा कर रहेंगे, जहां से अपने को सम्मान से Koytur कह सकें। और इस देश की, इस पूरी दुनिया की जो आज की थीम है, जिसे हम कहते हैं कि Koytur के साथ, Koytur के साथ, Koytur के अधिकार के साथ, Koytur के शिक्षा के साथ, Koytur के स्वास्थ्य के साथ, Koytur के डिजाइन के साथ, Koytur के मीडिया के साथ, Koytur के सम्मान के साथ, इतनी चीजें सब Koytur के साथ हैं। सोचिए, एक सौ तिरानवे देशों का संगठन जब ये कह रहा है कि हम सब Koytur के साथ हैं, तो केवल कुछ राज्यों के चंद राजनीतिक और चंद जो है अपने स्वार्थी लोग कह रहे हैं नहीं नहीं हम तो भाई आदिवासी हैं। इवन नाम तक नहीं लिख रहे हैं पूरा पूरा, उनको नाम लिखने में प्रॉब्लम है कि कंप्लीट इसका हिंदी में ट्रांसलेशन कर लें। ठीक है भाई, तुम Koytur ना कहो, देशज कह लो, तुम Koytur ना कहो, कह लो उसको स्वदेशी कह लो, इंडिजिनस को तुम अपने ढंग से कर लो, बात तो वही हिंदी में करो, हम हम Gondi में बोल रहे हैं, बस अंतर इतना ही है। लेकिन आप अपने सम्मान से समझौता ना करिए। मैं मानता हूं कि मैं अग्रेसिव हूं थोड़ा, मैं चीज़ों को बहुत भावुक होकर कहता हूं, इसीलिए कई बार हमारी बातें बहुत सारे लोगों को बुरी लग जाती हैं और इसीलिए मैं आप लोगों से क्षमा प्रार्थना भी मांग रहा हूं कि मुझे माफ़ करिए, क्योंकि मैं इन सच्चाइयों को अपने लास्ट दम तक करता रहूंगा, अपनी लास्ट सांस तक करता रहूंगा। क्योंकि अब जब मुझे सच्चाई अब तक नहीं पता थी तो मैं भी आपकी ही तरह था, मैं भी बिल्कुल आपकी ही तरह था, उसमें कोई दो राय नहीं थी। मैं भी आपकी तरह ही मंदिर जाता था, मैं भी आपकी तरह ही कांवड़ ढोता था, मैं भी आपकी तरह ही पूजा पाठ करता था। लेकिन जैसे जैसे मैं अध्ययन करने लगा, जैसे जैसे मैं पढ़ाई करने लगा, जैसे जैसे मैं ज्ञान विज्ञान की दुनिया में उतरने लगा, तब मुझे अपने कोयतुर होने पे गर्व होने लगा, अपने कोयतुर होने पे प्राउड होने लगा कि मैं बहुत बड़ी चीज़ हूँ। जैसे किसी का हाथ में डायमंड हो, हीरा हो, और वो एक लोहे की पीतल के बदले अपने बदल दे, तो मैं अपने सभी भाइयों से कहता हूँ, आप सभी मेरे भाई हैं, आप सभी मेरे खून के हिस्से हैं, बस केवल अपनी अपनी सोच थोड़ी सी बदल गई है, उसको लाइए और जो मैं कह रहा हूँ उसको यकीन पे तरसिए, मेरी बात मत मानिए, जाइए उसको परखिए, तौलिए और ये बात तय करिए कि जो मैं कह रहा हूँ क्या वो सही है। अगर नहीं सही है तो मत मानिए, क्योंकि मैं Koyapunem हूँ और Koyapunem कहता है सत्य का पथ, सत्य का रास्ता, जो सत्य है वही मानिए। अगर आपको लगता है इस देश में कोयतुर नहीं रहे हैं, आप मान लीजिए। अगर आप कहता है आपका दिल कि इस देश में उनके महल अटारी उनके नहीं रहे हैं, मान लीजिए। ये अगर वो कहता है कि इस देश में कोयतूरों का चौदह वर्ष शासन नहीं रहा है, तो मान लीजिए, आपके प्रमाण हो तो। पूरी दुनिया की किताबें, चाहे वो चैटरटन हो, चाहे वो हेमेंड्राफ हो, चाहे वेरियार एल्विन हो, दुनिया के जितने भी राइटर्स हैं उनकी बातों को आप गलत मान लीजिए। कभी आपने सोचा कि आपके बारे में चर्चाएं क्यों नहीं होती हैं? कभी क्या आपके दिमाग में लगता नहीं पूरी टीवी पे कभी आपके बारे में मुद्दा उठता है? वो क्यों होता है? क्यों कोयतुर शब्द को क्यों गायब कर दिया गया? Gond को क्यों एक जाति में सीमित कर दिया? कभी आपने सोचा इन चारों? जब तक आपके दिमाग में प्रश्न नहीं उठेंगे तब तक आप फॉलोअर बने रहोगे। मेरे दिमाग में प्रश्न उठना शुरू हो गए हैं, इसलिए मैं बगावती हो गया हूं, बस अंतर इतना ही है। और ये अब बगावत मेरी मौत के साथ ही बंद होगी। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और सेवा जोहार। और मेरी जो, जो कुछ भी थोड़ी बहुत अग्रेसिवनेस थी या जो इमोशनलपन था या जो भी मेरा चिल्लाहट था, झल्लाहट थी, उसको माफ़ करिएगा। आपको पुनः मैं सेवा सेवा जोहार करता हूँ और आप सभी को फिर से प्रणाम करता हूँ, सेवा जोहार नमस्कार करता हूँ। धन्यवाद।